स्टूडेंट्स, बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी पांच जगत क्लासिफिकेशन जो हमने पढ़ा था, five kingdom classification, उसमें जीवों के लक्षणों की जो कंपैरेटिव स्टडी है वो हम इस वीडियो में आज करेंगे। ठीक है, कंपैरेटिव स्टडी मतलब कि जो लक्षण है वो साथ साथ पढ़ेंगे कि जैसे टाइप ऑफ न्यूक्लियस है तो पांचों जगतों में वो न्यूक्लियस का क्या रहता है, कैसा रहता है। हुँ? तो पहला लक्षण है टाइप ऑफ न्यूक्लियस, केंद्रक का प्रकार। तो मोनेरा में प्रोकैरियोटिक न्यूक्लियस और बाकी जितने बचे किंगडम है उनमें यूकैरियोटिक है। ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया मोनेरा में नहीं पाया जाता, बाकी सारे जितने भी किंगडम है उनमें पाया जाएगा। ठीक है, प्लास्टिड यानी कि हरित लवक जो होता है मोनेरा में नहीं पाया जाएगा, प्रोटिस्टा में कुछ केसेस में पाया जाएगा, बाकी में सब में ये फंजाई में भी नहीं पाया जाएगा और बाकी इसमें पादप जगत में आपको पता है प्रेजेंट होता है। ठीक, एनिमेलिया में भी आपको पता है हरित लवक नहीं पाया जाता है। कहाँ पाया जाएगा? केवल प्लांटी में और प्रोटिस्टा के कुछ मेंबर्स में देखा गया है हरित लवक। ठीक है, सेल वॉल और इसका केमिकल नेचर बच्चों हम देखते हैं। मोनेरा में जो आ, आ, सेल वॉल रहती है जनरली पॉलीसैकेराइड अमीनो एसिड की बनी रहती है। ठीक है, नॉन सेलुलर होते हैं जनरली, बट अगर पाई जा रही है तो पॉलीसैकेराइड और अमीनो एसिड की बनी होती है। प्रोटिस्टा में अलग अलग मटेरियल की बनी रहती है सेल वॉल जिनमें पाई जा रही है उनमें। ठीक है, फंजाई में सेल वॉल जो होती है नॉन सेल्यूलोजिक होती है, क्योंकि जनरली जो पादप में सेल वॉल होती है वो सेल्यूलोज की बनी होती है, बट फंजाई में जो सेल वॉल है वो नॉन सेल्यूलोजिक यानी कि काइटिन की बनी होती है। मैं आपको बता चुकी पांच जगत वर्गीकरण में। ये एनिमेलिया में किसकी बनी होती है सेल वॉल बच्चों? नहीं पाई जाती। वेरी गुड। एनिमल किंगडम जो है जंतु जगत, वहाँ उनके मेंबर्स में सेल वॉल एब्सेंट होती है। यही क्राइटेरिया था हमारा डिस्टिंग्विश जब हमने किया था प्लांटी एनिमेलिया को, यही कैरेक्टरिस्टिक था कि सेल वॉल प्रेजेंट और cell wall absent. Cell wall present है तो एक ग्रुप बना दिया, सेल वॉल एब्सेंट है तो एनिमेलिया डाल दिया। अब सेल वॉल प्रेजेंट है और काइटिन की बनी है तो फंजाई किंगडम आ गया, और सेल वॉल प्रेजेंट है और सेलुलोज की बनी है तो पादप जगत आ गया। ठीक है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, क्योंकि मोनेरा में प्रोकैरियोटिक सेल्स पाई जाती हैं, प्रोकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है। ठीक है, और बाकी सारे जितने किंगडम है सब में यूकैरियोटिक सेल है, तो इनमें एक वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस है और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी पाई जाती है। मल्टी सेल्यूलर सेल्यूलैरिटी यानी कि बहुकोशिकीयता, मोनेरा में सारे के सारे एक कोशिकीय होते हैं, प्रोटिस्टा में सब एक कोशिकीय होते हैं। ठीक है, और बाकी सब में बहुकोशिकीय जीव पाए जाते हैं, बट ये जो फंजाई जो किंगडम है इसमें भी माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स होते हैं, जीव होते हैं, मल्टी सेलुलरिटी बहुकोशिकीय होते हैं, but to a limited extent. Motility, movement कैसे होता है इनमें? फ्लैजिला के द्वारा। ठीक है, प्रोटिस्टा में सीलिया, फ्लैजिला, अमीबॉइड या कॉन्ट्रैक्टाइल फाइब्रिल्स के द्वारा होता है, फंजाई में भी सीलिया फ्लैजिला के द्वारा होता है। ठीक है, और ज़्यादातर ये नॉन मोटाइल रहते हैं। प्लांटी में भी जो उनके स्पोर्स वगैरह रहते हैं सीलिया, फ्लैजिला लोअर फॉर्म्स में इसके द्वारा होते हैं। ठीक है, और मोस्टली मूवमेंट इनमें नहीं होता प्लांट्स में, आपने देखा है पादप जो है मूवमेंट नहीं होता। एनिमेलिया ग्रुप में तो बहुत सारे मीन्स हैं, मूवमेंट के, ठीक है, कई तरीके से मूवमेंट ये कर सकते हैं। न्यूट्रिशन देखो बच्चों, मोनेरा जो है ऑटोट्रॉपिक मूव, ऑटोट्रॉपिक यानी कि स्वपोषी, स्वपोषी होंगे कब, जब उनमें रसायन संश्लेषण हो रहा है या प्रकाश संश्लेषण हो रहा है, ठीक है, but mostly they are heterotrophic in nature, यानी कि परपोषी होते हैं, ठीक। सेकेंड है प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा फोटोसिंथेटिक तब होंगे जब इनमें प्लास्टिड पाया जा रहा है। कुछ केसेस में हमने कहा था ना, वही होंगे प्रकाश संश्लेषी, बाकी सारे विषमपोषी होंगे। फंजाई में क्या है, हेट्रोट्रॉपिक रहते हैं, पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन और सैप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन बताते हैं, ये दिखाते हैं। प्लांटी में क्योंकि हरित लवक पाया जा रहा है तो ये क्या दिखाते हैं, स्वपोषी होते हैं, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपने भोजन का निर्माण करते हैं। एनिमेलिया हमें पता है जंतु जगत के समस्त जीव क्या होते हैं, होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन दिखाते हैं, विषमपोषी ये होते हैं, अपने शरीर के अंदर स्वयं से भोजन का निर्माण ये नहीं करा पा-, कर पाते हैं। Reproduction and nervous system, reproduction इसमें होता है मोनेरा में, कॉन्जुगेशन है, ट्रांसडक्शन है, ट्रांसफॉर्मेशन। ये जो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है इन सब में जब हम अलग से डिटेल में अलग अलग ग्रुप को पढ़ेंगे, किंगडम को पढ़ेंगे, तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगी मोड ऑफ रिप्रोडक्शन यहाँ कैसे होता है, ठीक है। नर्वस सिस्टम प्रोटिस्ट मोनेरा में एब्सेंट है, प्रोटिस्टा में प्रिमिटिव काइंड का है, बहुत ही प्रिमिटिव रहता है। उसके बाद फंजाई में एब्सेंट है, पादप जगत में एब्सेंट रहता है नर्वस सिस्टम, और एनिमल्स में बहुत ही कॉम्प्लेक्स नर्वस सिस्टम पाया जाता है, जो कि हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। तो बच्चों उम्मीद करती हूँ कि ये एक डिटेल, अ, जो मैंने आपको अभी बताया, characteristics of five kingdoms, comparative study जो मैंने बताई, आपको इनके बीच में अंतर समझने में हेल्पफुल होगी। Thanks for watching my video.